हेलो बचो कैसे हो बढ़िया आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया तो देखो बचो आज हमें क्या पढ़ाई करनी है आज है बटे हमारे पास क्लास 11 का यूनिट नमबर 4 का वीडियो नमबर 7 तो मैं ये चोथे यूनिट का सातवा वीडियो है और इससे पहले 6 वीडियो आपको प्ले लिस्ट में भी मिल जाएंगे नीचे डिस्क्रक्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा जहां आप यूनिट नमबर 4 के सभी वीडियो को समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट भी बना सकते हो जो एक्जाम में आपकी बहुत जादे हैल्प करेंगे इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रक्शन में पीडियो नोट का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडियो नोट के लिए टेली ग्राम पर भी सर्च कर सकत हो K.M.D. सहरणपुर तो देखते हैं आज का हमारा टार्गेट क्या है आज हमें दो क्योस्चन्स डिसक्स करने है सबसे पहले हम डिसक्स करेंगे रए सेह सयोजक आबंध के निर्मार्ण की परिस्थितियां या शर्पें कई सयोजक आबंध के निर्मार्ण में कौन-कौन स परिश्थितियों में सह संयोजक आबंद बनता है और दूसरे नंबर पर हम बहुत इंपॉर्टेंट क्यों से डिस्ट करेंगे सह संयोजक यौगीकों के लक्षन जैसे हमने आईनिक या सहेयोजक योगी को के लक्षण पढ़े थे बिलकुल इसी तरीके से हमें पढ़ने हैं सहेयोजक योगी को के लक्षण तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपना पहला टॉपिक पहला topic क्या है सहर संयोजक आबंद के निर्मान की परिस्तितियां या शर्ते की सहर संयोजक आबंद कब-कब बन सकता है या कब-कब बनता है ठीक है तो सबसे पहले तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि मानलो आपके पास कोई परमाणू है और उस परमाणू की बाहरी कक्सा में या तो चार इलेक्ट्रोन है या पांच है या छे है या साथ है तो जिस परमाणू की बाहरी कक्सा में चार पांच छे या साथ इलेक्ट्रोन ह होते हैं ऐसे परमाणू अधिकतर सह संयोजक आबंद ही बनाते हैं ठीक है तो सबसे पहली चो सर्थ यह है सबसे पहली सर्थ कह दो या परिस्थिती कह दो एक ही बात है जिन परमाणू की जिन परमाणू की बाहरी कक्षा में जिन परमाणू की बाहरी कक्षा में चार, पाँच, छे या साथ इलेक्ट्रोन होते हैं या साथ इलेक्ट्रोन होते हैं, वे अधिकतर सहसंयूजक बंद ही बनाते हैं सहसंयूजक बंद ही बनाते हैं मतनब जिनकी बारी कश्चा में चार, पाँच, छे या साथ इलेक्ट्रोन होंगे वे जादेतर एधातू होंगे और जब कोई एधातू किसी दूसरे एधातू परमाणू के साथ जुड़ता है तो वहाँ इलेक्ट्रोनों की साजेधारी ही होती है आदान परदान नहीं होता है तो ऐसी स्थिती में क्या बनता है? सहसंयूजक बंद ही बनता है ठीक है? नमबर दो दूसरी बात चलो इसी बात को दूसरे तरीके से लिखते हैं यदि आपके बाद दो एधातू परमाणू है दो क्या है एधातू परमाणू तो दो एधातू परमाणू जब भी आपस में जुड़ेंगे ठीक है? क्या लिखेंगे हैं? आपस में जुड़ते समय या संयोग करते समय अधिकतर या सामन्य तह या ज्यादतर कौन सा बंद बनाते हैं सह संयोजक सह संयोजक बंद ही बनाते हैं पहली सर्थ तो हमने पढ़ी कि जिन पर्माणूओं की भारी कस्ता में चार पांच छे या साथ इलेक्ट्रोन हैं वे पर्माणू ज्यादतर सह संयोजक बंद ही बनाएंगे इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको दूसरी बात हमने पढ़ी कि जब दो एधातू पर्माणू वापक में जुड़ते हैं तो उन एधातू पर्माणूओं के बीच कौन सा बंद बनता है? सह संयोजक बंद ही बनता है अच्छा एक बात और है एक सर्थ और है या एक परिस्तिती और है यदि जुड़ने वाले जुड़ने वाले कहदो या संयोग करने वाले कहदो एक ही बात है यदि जुड़ने वाले एधातू पर्माणूओं की विध्युत रिनात मक्ताओं का अंतर शुन्य होता है जीरो होता है तो उनके बीच सदैव कौन सा बंद बनेगा उनके बीच सदैव सहसंयोजक बंद ही बनता है अब देखों यहां एक बात है इन्होंने इस पॉइंट में बताया कि यदि हमारे पास दो एधातू पर्माणूं है और उनकी विद्यू त्रिनात मक्ताओं में अंतर है शुन्य जीरो अंतर है तो सुन्य अंतर का मतलब है कि वे दोनों पर्माणूं एक ही तत्व के होंगे यदि पहला पर्माणूं हाइडरोजन का है तो दूसरा पर्माणूं भी हाइडरोजन का ही होगा जबी तो विद्यू त्रिनात मक्ताओं में अंतर सुन्य होगा जैसे मैं आपको कहूं कि मानलो हमारे पास एक एधातू पर्माणूं है H और दूसरा भी H है तो H2 यदि आप H2 को दिखोगे तो H2 में दो पर्माणूं है और दूनों ही हाइडरोजन के हैं तो दोनो परमानों वोगी विद्यूत्रिनात्मक्ता बिलकुल एक जैसी होगी और यदि दोनो परमानों वोगी विद्यूत्रिनात्मक्ता बिलकुल एक जैसी होगी तो ये बात पक्की है कि इनकी विद्यूत्रिनात्मक्ताओं का अंतर सुन्य होगा और यदि विद्यूत्र लिख सकते हो, N2 लिख सकते हो, ये सब इसी के उधारन आप लिख सकते हो, अच्छा, आप P4 भी लिख सकते हो, ठीक है, ये सभी क्या है, सहसंयोजक योगी को, सहसंयोजक अनुओ के, अनुओ कहना चाहिए, सहसंयोजक अनुओ के उधारन है, देखो, इस point number 3 को आप ऐसे भी कि जब एक ही तत्व के दो परमानु आपस में जुड़ते हैं, तो उनके बीच सहसंयोजक बंद बनता है, देखो, एक ही तत्व के दोनों परमानु जुड़े हैं, एक ही तत्व के दोनों परमानु जुड़े हैं, यहां भी दो परमानु, अब यहां कुछ बच्चे सोच लोगे कि सरी हां तो चार परमानू है वह चार परमानू भले ही हो पर दो परमानू के बीच ही तो बंद बन रहा होगा बंद जो बन रहा होगा वो दो परमानू के बीच बन रहा होगा दो दो परमानू के बीच ठेक है अच्छा एक और लिखते हैं चलो पर इसके पी एक और क जुड़ने वाले यदी जुड़ने वाले दो एधातु पर्मानुओं, दो एधातु पर्मानुओं की विद्यूत्रनात्मक्ताओं का अंतर, विद्यूत्रनात्मक्ताओं का अंतर, वन पॉइंट सिक्स फाइव से कम होता है, थोड़ा ध्यान से समझना इस बात को, वन पॉइंट सिक्स फाइव से कम होता है, तो उनके बीच, तो उनके बीच भी कौन सा बंद बनता है, सहर सईयोजक, उनके बीच भी सहर सईयोजक बंद ही बनता है, देखो, एक बात ध्यान रखना, सहर सईयोजक बंद के लिए एक बड़ी बात ये है, कि एधातू परमाणू के बीच बनता है, आपको अब तक क्या सिखाया गया है, अब तक तो ये सिखाया गया है, कि यदि कोई धातू परमाणू किसी एधातू परमाणू में साथ जुड़ता है, तो धातू परमाणू में से इलेक्ट्रोन निकल जाते हैं और ऐ धातू परमाणू उन इलेक्ट्रोनों को ग्रहन कर लेता है तो जब धातू में से इलेक्ट्रोन निकले और ऐ धातू में वो प्रवेश किये तो इलेक्ट्रोनों का इस्थानांतरन हुआ है, अर्थात इलेक्ट्रोनों का आदान परदान हुआ है और इलेक्ट्रोनों के आदान परदान के करण जो बंद बंता है उसे आप कहते हो आईनिक बंद या विद्जुत संयोजक बंद या आयोनिक बॉन्ड या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड उसे तो हम पढ़ चुके हैं आयोनिक बंद वो तो हम पढ़ चुके हैं दूसरी बात आपको सिखाई थी कि जब दो एधातू परमणू आपस में संयोग करते हैं तो उनके बीच इलेक्ट्रोन का आदान परदान नहीं होता है क्योंकि दोन्डो परमणू एधातू है और एधातू परमणू की आदत होती है इलेक्ट्रोन को ग्रहन करने की वो चाहता है कि मैं उसका इलेक्ट्रोन चीन लू और पहला परमाणू चाहता है कि मैं दूसरे परमाणू का इलेक्ट्रोन चीन लू तो दोनों परमाणू एक दूसरे का इलेक्ट्रोन चीनना चाहते हैं तो ऐसी परिस्थिती में क्या होता है कि इलेक्ट्रोन चीन तो कोई भी नहीं पाता है अपीतु होता क्या है कि इलेक्ट्रोनों की साजेदारी होती है दोनों परमाणूं के बीच और दोनों पर्माणूं के बीच इलेक्ट्रोन की साजेदारी के कारण जो बंद बंदा है उस बंद को हम कहते हैं सहसंयोजक बंद तो यहाँ जादेतर परिश्थितियों में आपने एक बात नोट करी होगी कि हम एधातू पर्माणू का ही जिकर कर रहे हैं हम जब भी बात कर रहे हैं एधातू पर्माणू को फोकस कर रहे हैं हमने सबसे पहले पढ़ा कि जिन पर्माणू की बारी कक्सा में 4, 5, 6 या 7 इलेक्ट्रोन होते हैं वे अधिकतर सहसंयोजक बंद ही बनाते हैं तो मुझे एक बात बताओ उसके तो आप एक बार डाउट कर सकते हो कि 4 इलेक्ट्रोन है सरसाइज 4 इलेक्ट्रोन वो छोड़ दे नहीं छोड़ेगा 4 इलेक्ट्रोन ठीक है? हाला कि 4 वर्ग में या 4 वर्ग में यदि आप उपर से निश्चे आओगे तो धात्वी कलक्षन बढ़ेगा हाँ ये बात तो है कि जो वर्ग नंबर 14 है उसके उपर के जो तत्व है वे एधात्वी कलक्षन जादे दिखाएंगे और निश्चे की तरफ आते वे धात्वी कलक्षन बढ़ेगा पर हम वर्ग नमबर 14 के सभी तत्वों के उपट ठपा नहीं लगा सकते हैं कि सारे ये धातू है ज्यादतर क्या है इनमें एधातू तो पांचवे वर्ग के तत्व जिनकी भारी कक्सा में पांच इलेक्ट्रों है वे आठ करने के लिए क्या सोरेंगे आठ करने के लिए 3 इलेक्ट्रोन लेंगे ही तो या 5 छोड़ देंगे वे 3 इलेक्ट्रोन लेंगे और 3 इलेक्ट्रोन लेंगे तो पक्की बात है कि क्या है एधातू जिनकी भारी कख्षा में 6 इलेक्ट्रोन है वे 8 करने के लिए 2 इलेक्ट्रोन लेंगे तो जिसकी आदित इ एक इलेक्ट्रोन लेंगे और एक इलेक्ट्रोन यदी वे लेते हैं तो वे भी क्या है एधातूस तो हमने पहली तो आपको इस बात को दिमाग में बिल्कुम घुसाना पड़ेगा कि इस बात को कि जो एधातु परमाणू होते हैं न वे आपस में जुड़ते समय हमेशा क्या बनाते हैं सेह सहयोजग बन ही बनाते हैं ठीक है।च अब आते हैं अपने दूसरे टॉपिक पर देखो दूसरा टॉपिक क्या ए case व्योगिकों के लक्षण। तो यहां से मैं हैडिंग लिखता हूं चलो हैंडिंग लिखता हूं, सेहले सहयोजग इसके कुछ example ले लेते हैं, फिर लिखेंगे इस point को, हमने लिखा कि यदि जुड़ने वाले दो एधातु परमाणों की विद्धू त्रेनात्मक्तों का अंतर 1.65 से कम होता है, तो उनके भी कौन सा बंद बनता है, सहसायोजक बंद बनता है, जैसे आप एक example लिखो, example आप ल दो बंद बनेंगे, आपको S2O का structure पता है न, संरिचना पता है, S2O का कैसा होता है, V-shape, कल पर सो हमने समझाता, इसमें क्या है, कि इसमें हाइड्रोजन और oxygen की विद्धू त्रेनात्मक्तों का अंतर 1.65 से क्या होता है, कम होता है, ठीक है, इसी तरीके से आप example ले सकते ह हो, हाइड्रोजन और कलोरीन की विद्धू त्रेनात्मक्ता का अंतर भी 1.65 से कम होता है, example ले सकते हो, CO2, तो इन योगिकों में, चाहे ये योगिक है, ये और ये, इन योगिकों में जो परमाणू अलग-अलग तत्वों के हैं, जैसे इसमें कार्बन और oxygen के परमाणू ह तो इन अलग-अलग तत्वों के परमाणू की विद्धू त्रेनात्मक्ताओं का अंतर 1.65 से कम है, इसलिए hydrogen और oxygen के भी सहसेयोजक बंद बनेगा, hydrogen और chlorine के भी सहसेयोजक बंद बनेगा, carbon और oxygen के भी सहसेयोजक बंद बनेगा, ठीक है, पक्की बास है, अच्छा वैसे मैं इन सारी बातों का एक निचोड़ देता हूँ आपको, यदि आपके सामदे कोई योगिक का सूत्र लिखा हुआ है, तो आप उस सूत्र को देखकर पहचान सकते हो कि वो योगिक आईनिक योगिक है, या फिर सहसेयोजक योगिक है, आप पहचान सकते हो, कैसे? आपको जो यदि योगिक दिया है आप उस योगिक के फर्माणूं को चेक करो यदि उस योगिक के सारे फर्माणूं आपको एधातू नजर आ रहे हैं तो समझ जाओ कि उस योगिक में सहसंयोजक बंद बन रहा होगा और सहसे योगीक होगा वो सहसे योगीक होगा और यदि आपको कोई योगीक दिया गया है उसमें आपको धातू परमाणू और एधातू परमाणू नजर आते हैं किसी भी योगीक का सूत्र देखकर उसकी पहचान कर सकते हो कि वो आइनिक योगीक है या सहसंयोजग योगीक है आपको सिरफ यह चेक करना होगा कि उस योगीक में क्या सारे परमाणू एधातू परमाणू है क्या उन परमाणूं में से कुछ परमाणू धातू परमाणू भ करते हैं तो वो सहसे योगिक होगा जल्दी से स्क्रीन सॉट लो दूसरे टॉपिक पर स्विच करेंगे फिर हम ले लिए वेटे स्क्रीन सॉट थीग है अब हम पढ़ेंगे सहसे योगिकों के लक्षन सहसे योगिकों के लक्षन आपको पता है न सहसे योगिक किसे कहते हैं सहसे योगिक उन योगिकों को कहते हैं जिनके परमानू आपस में सहसे योगिक बंदों द्वारा जुड़े होते हैं परमानू यदि आपस में सह संयोजक बंदो द्वारा जुड़े हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि वो योगिक कैसा है सह संयोजक योगिक है या उस योगिक को आप सह संयोजक योगिक कह सकते हूँ कल इसके बारे में मैंने आपको पूरी जानकारी दी थी कि सह संयोजे की यौगी किसे कहते हैं और बहुत important question है ये question important है इसे बिल्कुल पक्ता करके जाना है आपको ध्यान रखना important question है ये तो सबसे पहले सह संयोजक यॉगिकों का जो सबसे पहला लक्षन है उसमें हम पढ़ेंगे भौतिक अवस्था भौतिक अवस्था तो यदि आप भौतिक अवस्था भी बात करते हो तो सह संयोजक यॉगिक ठो सवस्था में भी पाए जाते हैं और द्रव में भी और गैस में भी जैसे आप कह सकते हो कि जादे तर सह संयोजक योगिक मर्दू ठो सवस्था में पाए जाते हैं में कफर नहीं होते हैं फहर का मतलब सुठ होते हैं जैसे एक लेघ्जामपल दें सकते हो आप ऐडी है परिदी आइडी में एक सहाध्योजक ठोस है सहा इसके अंदर दोनों परमानूं किसके हैं आयोडीन के हैं आई के हैं तो इलेक्ट्रों की साजेदारी होगी और electronों की साजेदारी से बनने वाला बंद क्या होता है सहे सहियोजक बंद अच्छा द्रव भी होते हैं यह कुछ द्रव अवस्था में भी पाए जाते हैं जैसे आप कह सकते हो bromine, red color का liquid होता है लाल रण का द्रव तो सहे सहियोजक ठोस कह दो या सह सहयोजक यौगी कह दो, ये ठोस अवस्था में भी पाए जाते हैं, द्रव अवस्था में भी पाए जाते हैं, और गैस अवस्था में भी पाए जाते हैं, जैसे CL2 है, ठीक है, CL2 क्या है, एक गैस है, क्लोरीन के अलावा आप नाइट्रोजन भी लिख सकते हूं, ये भ से पहली बात तो यह है कि जो आपके सहर संयोजिक योगिक हैं इनकी भौती कवस्था ठोस भी हो सकती है द्रव भी हो सकती है और गैस भी हो सकती है ठीक है नंबर दो दूसरा लक्षन हम पढ़ेंगे गलनांक गलनांक वे क्वथनांक बिल्कुल ध्यान से समझेगे तब बच्चे देखो मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बताऊँगा और यह अपने आपने एक इंपॉर्टेंट क्योंसर है यह वाला पॉइंट नंबर दो सहसंयोजक योगिक जो होते हैं ना यह सहसंयोजक योगिक इन सहसंयोजक योगिकों की एक खासियत होती है कि सहसंयोजक योगिकों के गलनांक सहसंयोजक योगिकों के गलनांक वे क्वथनांक सहसंयोजक योगिकों के गलनांक वे क्वथनांक कम होते हैं कम होते हैं अब सवाल यह है कि स्वर्थ क्यों होते हैं कम सहसंयोजक योगीकों के गलनांग वेक वतनांग कम क्यों होते हैं कारण बताओं इसका इसलिए होते हैं कम क्योंकि इनके जो अनू होते हैं इनके अनू किनके अनू इनके अनु आपस में कमजोर का मतलब वीख दुरबल कमजोर वांडरवाल वांडरवाल्स लिखदू कमजोर वांडरवाल्स बलों द्वारा जुड़े होते हैं तो जो सहसेयोजक यौगीत हैं इनके गल्दनांक वे कौथनांक कम इसलिए होते हैं क्योंकि इनके जो अनु हैं वे आपस में जुड़े होते हैं कमजोर वांडरवाल्स बलों द्वारा या कमजोर वांडरवाल्स बंधों द्वारा और उन कमजोर वांडरवाल्स बंधों को पासंदी से तोड़ा जा सकता है थोड़ा से ही गरम करो एकदम तूट जाएंगे और सारे अनू हो जाएंगे अलग-अलग ठीक है और अलग-अलग हो जाएंगे तो या तो वो गल जाएगा या तो उसका क्वथन हो जाएगा यदि वो ठोस पदार्थ है तो यदी वो ठोस है तो उसका गलनांग कम होगा और यदि द्रव है तो उसका क्वतनांग भी कम होगा टेक है पर हाँ एक बात ओओ यह चलो हाँ एक इस्टार लगाते हूं आपको कुछ अपवाद भी याद रखने होंगे अपवाद उन्हें कहते हैं जो नियमों का पालन नहीं करते हैं जैसे मैं आपको कहूं रेट भई रेट जो है वो ठोस है SI O2 सिलिका भी कहते हैं इसे सिलिका तो रेट में सिलिकन है और ओक्सीजन है एधातू है और एधातू है एद हत्वों के बीच बनावा बॉंड कुम सा होगा सहसेयोज़क बंद होगा कोवलेंट बॉंड होगा इसका मतलब SIU2 या सिली का या रेस एक सहसेयोज़क यॉगिक है और सहसेयोज़क यॉगिक होने के बावजूद भी इसका गलनांक बहुत ज़ाद होता है आप एक कढ़ाई में या बरतन में या तवे के उपर रेस को रखोर गरम करते रहो बहुत हो रेस गल जाएगा क्या गलेगा तो नहीं क्योंकि इसका गलनांक बहुत ज़ाद है बहुत हाई टेंपरिचर पे गलेगा कहीं 1000 डिगरी सी पर समझ में आती है वास तो SIO2 एक सहर संयोज़क योगिक है फिर भी इसका गलनाग बहुत जाते है हाला कि हमने पढ़ा है कि सहर संयोज़क योगिकों के गलनाग वे कुछनाग क्या होते हैं कम होते हैं क्योंकि इनके अनु आपस में कमजोर वंडरवाल बलो द्वारा या बंदो द्वारा जुड़े होते हैं इसी तरीके से हीरा है यदि आप हीरे की बात करो तो हीरे का गलनाग भी तो बहुत जादे है हीरा तो बहुत कठोर होता है इसी तरीके से ग्रेफाइट है तो ये कुछ अपवाद है जो आपको याद रखने है अब यहाँ बच्चों के दिमाग में क्योफ्चन आता है कि सर ठीक है चलो अच्छी बात है आपने बता दिया कि सह संयोजग योगीकों की गल्णाग वक्वतनाद कम होते हैं क्योंकि उनक फिर इनके अंदर क्या खासियत है इनके अंदर क्या खासियत है इनके अंदर खासियत पता क्या है इनके अंदर खासियत यह है कि इन में जो सह संयोजग बंद बनता है न वो सह संयोजग बंद बहुत मजबूत होता है क्या होता है बहुत मजबूत और इनकी जियेंट तोस सिख्र कैसे हैं को जई ऐसी संदरचना जो क्रिस्टल деле रूप बना दे यानि उस पदार्थ को या उस ठोस को क्रिस्टल रूप में कनवेरी कर धा सके से खो mcticamente जो सबसे पहला चैप्टर रहे वह इसार आप nog चलो अच्छा फिर भी चलो थोड़ा सा हें तुमें हा देता हूं तीसरे लक्षण मतलब मैंने बताया कि इनके जो सहसेयोजिक बंद है बहुत ज्यादे मजबूस है इसलिए इनके गलनांक वे क्वथनांग जरूरत से जादे हैं हाला कि जादे तर सहसेयोजिक योगिकों के गलनांग वे क्वथनांग वोते हैं बहुत कम पर इनके जादे हैं यह अपवाद हैं अपवाद वाने एक्सेप्सन जिने नियमों का पालन नहीं करना है यहां समझेगे चलो इसे क्रिस्टल संद्चना वी क्रिस्टल संद्चना क्रिस्टल संद्चना तो क्रिस्टल संद्चना क्या सभी सहसेयोजिक योगिकों की क्रिस्टल संद्चना होगी नहीं किनकी होगी केवल जो प्रबल सहसेयोजिक बंद बनाते हैं न केवल प्रबल सह संयोजक केवल प्रबल प्रबल माने स्ट्रॉंग मुझबूत केवल प्रबल सह संयोजक बंध बनाने वाले योगीकों की संद्रचना कैसी होती है क्रिस्टल यह होती है क्रिस्टल यह होती है जैसे उपर एक्जाम्पल लिखे है ठीक है जैसे आप एक्जाम्पल दे सकते हो हीरा दे सकते हो ग्रेफाइट दे सकते हो यहां लिख देते हैं जैसे हीरा जैसे हीरा डाइमंड के दू, हीरा के दू, एकी बात है ग्रेफाइट आदी तो इनकी क्रिस्टल यह संरचना है क्योंकि इनमें जो सहर सायोजक बंद बनता है, वो बहुत मजबूत बनता है अब नंबर चार पर हम जो चोथा लक्षन हम जो डिस्कॉस करेंगे वो है विद्धुचालक्ता बहुत इंपोर्टन है यह पॉइंट भी विद्धुचालक्ता विद्धुचालक्ता के बारे में समझेगे अच्छा मैंने आपको एक बात बताई थी कि जो आयनिक योगिक हैं आयनिक योगिकों के लक्षन भी तो पढ़ लिये थे एक तो ये वाला पॉइंट बहुत इंपोर्टेंट है और एक ये वाला पॉइंट बहुत इंपोर्टेंट है जो आयनिक योगिक थे वे ठो सवस्था में तो विजुत के कुछालक थे क्योंकि ठो सवस्था में उनमें आ गली तवस्था में लिया हो या फिर उनका आसूद जल में या डिस्टेल्ड वाटर में विलियन बना लो तो वे विजूत के सुचालक होते हैं क्योंकि गली तवस्था में या विलियन अवस्था में उनमें मुखतायन पाए जाते हैं इसलिए वे ठोस अवस्था में तो करने थे तो कि इस anál Sense ब्णा थोस में मुख्त ताइन नहीं पाए जाते हैं ठीक है? तो हम इहां लिखेंगे ये, ये का मतलब सहसे योजक योगिक ये विद्धुत के ये विद्धुत के कुचालक होते हैं ये विद्धुत के कुचालक होते हैं क्यों होते हैं विद्धुत के कुचालक? क्योंकि इन में क्या नहीं पाए जाते हैं क्योंकि इन में मुक्त आयन मुक्त आयन या फिर लिख दो मुक्त इलेक्ट्रोन ये दो ही तो कारण है करेंट को सप्लाई करने के लिए मुक्त आयन या मुक्त इलेक्ट्रोन नहीं पाए जाते हैं ये तो सामन्ने बात हुई जादेतर सहसेयोजक योगी विज्दत के कुछालक होंगे क्योंकि ना तो उनमें मुख्त आयन होंगे और ना ही उनमें मुख्त इलेक्ट्रोन होंगे पर जैसे हमने यहाँ अपवाद पढ़े रेना इती तरीके से यहाँ भी कुछ अपवाद हैं एक्सेप्सन से और जो पेपर सेटर होता है न वो जादेतर अपवाद के बारे में ही क्योंकि पूछता है जो आपके धुरुविये सहसेयोजक योगी होते हैं धुरुविये धुरुविये सहसेयोजक योगी धुरुविये सहसेयोजक योगी जैसे धुरुविये सहसेयोजक योगी जैसे NS3 जैसे HCL जैसे NS3, NS3 दुरुविय है, HCL दुरुविय है और जैसे CS3, CWH आदी यदि आप इने देखो न, अमोनिया को देख लो या HCL को देख लो, या Acetic Acid को देख लो तो इनके जो जलिय विलियन है न, आदी के जलिय विलियन विद्युत के विद्युत के सुचालक होते हैं मतलब हम जे उपर पढ़ा है कि सहसयोजग योगिक विद्युत के कुछालक होते हैं इनमे करंट क्लो नहीं होता क्योंकि ना तो इनमे मुक्त आयन है और ना तो मुक्त इलेक्रौन है और निश्य अपवाद में लिखा कि जो धृविये सहसयोजग योगिक है धृविये का मतलब जिनके दो धृव हो जैसे आप HCL से समझ सकते हो बड़ी असन्य से यदि आप HCL को देखोगे ना ऐसे H bond CL तो इसका जो bond है उस bond के दोनों इलेक्टरौन बिल्कुल बीच में रहने चाहिए पर बिल्कुल बीच में नहीं होते हैं यह दोनों इलेक्टरौन मध्यमान इस्थिती से यानि बीच से या मध्य इस्थिती से थोड़ा क्लोरीन की तरफ को सरके होते हैं क्योंकि क्लोरीन की विद्धुत रिनात्मक्ता हाइड्रोजन से जादे है और क्लोरीन की तरफ सरके वे हैं ऐसा संयोजब बंद तो बंता है। पर बंद के दोड़ा सा क्लोरीन की तरब को सरके हुए हुते हैं। Because the electron negativity of chlorine is higher than hydrogen. जो chlorine का वेद्वित रिनात्मकता है वो hydrogen से जादे है. इसलिए electron pair थोड़ा सा chlorine की तरफ को सरग जाएगा, shift हो जाएगा. जिसकी वज़े से chlorine का उपर आ जाएगा, आंसिक रिनावेस या slightly negative charge और hydrogen का उपर आजाएगा, आंसिक धनावेस या slightly positive charge. तो FCL के ये तो धंदू बन गया ये बन गया है रिंड्डू तो FCL होता है ध्रूबिय इसी तरीके से NFZ भी ध्रूबिय होता है CF3, CWHB भी ध्रूबिय होता है अब यदि यह ध्रूबिय है FCL और आप इसे पानी में घोल दोगे तो पानी भी तो धुरूबिय है और पानी में घुल दिया आपने इसे पानी भी धुरूबिय है तो पानी के अंदर तो यह पक्का है गुलेगा इसका बॉंड तोड़ देगा पानी क्योंकि life dissolve life समान समान को घोलता है ठीक है जैसे में तैसा और यदि पानी में आप नहीं से घोल दिया तो इसका bond टूटेगा ही टूटेगा पकी बात है और यदि bond इसका टूटेगा तो इसमें होगा विशम विदलन क्या होगा विशम विदलन विसम विजलन ऐसे bond टूटने को कहते हैं जब bond pair जो bond pair of electron है यानि बंध युग्म electron का जोड़ा किसी एक परमानू पर चिला जाता है यदि ये bond यहां से टूटेगा न तो electron कौन लेके भाग जाएगा दुन्नों electron दुन्नों electron तो cl लेके भाग जाएगा और eps के पास एक भी electron नहीं रहेगा तो इसे पानी में गोलने पर आपको एक तो मिलेगा eps positive और एक मिलेगा cl negative तो ये आपको प्राप्त हो जाएगे तो हमने यहां लिखा है अपवाद में जैसे अमोनिया विजुद के सुचालक होते हैं क्योंकि क्योंकि इनके जलिये विलियनों में क्योंकि इनके जलिये विलियनों में क्या पाए जाते हैं विलियनों में मुक्त आयन इनके जलिये विलियनों में मुक्त आयन क्या पाए जाते हैं मुक्त आयन पाए जाते हैं ये अपवाद ध्यान रखना है सब बच्चों को कि जो ध्रुविय सह संयोजक योगिक होते हैं वे विद्धुत के सुचालक होते हैं इसलिए होते हैं क्योंकि उनका जली विलियन जब भी आप बनाऊगे वे मुक्त आयन देंगे उनके जली विलियन में मुक्त आयन होंगे अब यहां जो बच्चे जादे इ intelligent हैं उनके दिमाज में एक क्योस्टन जो है करवटे ले रहा होगा और बहुत परिसान कर रहा होगा उनके दिमाज में क्योस्टन आ रहा होगा फिर सेर आपने एक बात बताई कि ध्रूभीय सहसे तो यहां इलेक्ट्रोन पेयर ऑक्सीजन की तरफ तरकावा यहां भी ऑक्सीजन की तरफ तरकावा तो ऑक्सीजन पर दो इकाई आंशिक रिणावेश और हाइड्रोजन पर एक इकाई आंशिक धनावेश और यहां भी एक इकाई आंशिक धनावेश तो जल भी तो एक H2O क्या है सहसेयोजक योगीक है क्यों है सहसेयोजक क्योंकि हाइड्रोजन एधातू ऑक्सीजन एधातू यह हाइड्रोजन एधातू ऑक्सीजन एधातू और एधातू और एधातू के बीच जब भी बंद बनता है तो इलेक्ट्रोन की साज्जेदारी होती है और इलेक्ट् इसका मतलब जल एक क्या है सह सही हो जब योगीक है और ध्रुबिय भी है क्योंकि हाइडोजन और ऑक्सीजन की विज्जुत रिनात्मक्ताओं में अंतर 1.65 से क्या है 1.65 से कम भलेईयों पर अंतर तो है अंतर है तो इलेक्ट्रोन पे और ऑक्सीजन की तरफ को सरकावा होगा ऑक्सीजन पर दो इकाई रिनावेस होगा और हाइडोजन पर एक एक इकाई धनावेस होगा भलेई वो अंसिक हो तो ये दुरुबिय भी हो गया और सहसे योजक भी हो गया जब ये दुरुबिय और सहसे योजक भी है और दुरुबिय भी है और आपने कहा कि दुरुबिय सहे संयोजक योगी वोगे जलिया विलिया विद्धूत के सुचालक होते हैं तो पानी जो सुध जल है वो विद्धूत का सुचालक क्यों नहीं होता है वैसे जादे तर बच्चे तो इसी कन्फूजन में रहते हैं जादे तर बच्चे सोचते हैं कि जो सुध जल है वो विद तो इसका मतलब साफ है कि इसके बहुत कम अनु आयनों में तोतें उते हैं पहुत कम का मतलब पता किस उत्स हैं लगबग पचास पचपन या साथ लाख जल के अनू यदि आप लोगे तो पचपन लाख अनू में से या साड़े पचपन लाख अनू में से एक अनू तूटेगा आयनों में तो जब 50 लाग में से एक अनू आयनों में टूट रहा है तो इसका मतलब वो तो एक परतीसत भी नहीं है वो तो 0.1 परतीसत भी नहीं है वो तो 0.01 परतीसत भी नहीं है इसका मतलब बिलकुल ऐसा है कि यदि आप कहोगी आपके बोर्ड के एक्जाम में मानलो 55 लाग बच्च पास हुआ तो लिज Friday को आप कितना प्रूदिक्जस कौगे किसे पिरेंट कपूँए और तो इस हालत है हमारे बीचारे सुद्द जल ली सुद्द जल पक्की बात है जह प्लकुल पक्की है यह इसकी आयनन की मात्रा और आयनन का वेड़ तो बहुत कम है पचास साठ लाख अनुँँ और एक अनुँ टुटेगा तो कितने मुक्तायन देदेगा और कितने मुक्तायन जितने भी मिलेगे वे कितना करेंट को सप्लाई कर देंगे ना के बरबर थीक है तो इसलिए सुद्जल विद्युत का क्या होता है कुछ अलग होता है पर हाँ एक बात और बताता हूं चलो आपको एक हैडिंग लिखते हैं नोट एक बात बताता हूं बहुत अच्छी ध्यान सा समझना यदि आप ग्रेफाइट की बात करते हो न ग्रेफाइट ग्रेफाइट सेल में जो आपका स कि उसमें उते हैं मुक्त इलेक्ट्रों तो ग्रेफाइट की उपस्थिती के कारण मुक्त इलेक्ट्रोंों की उपस्थिती के कारण च और और विद्यूत का विद्युत का सुचालक होता है अब ये भी अपने आप में एक अपवाद ही है क्यों देखो मैं बताता हूँ ग्रेफाइट क्या है ग्रेफाइट में सारे कार्बन के परमानों होते हैं और कार्बन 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 के सारे परमानू आपस में जुड़े होंगे और जब कार्बन से कार्बन जुड़ेगा माने एधातू से एधातू जुड़ेगा तो इलेक्ट्रोन की सज्जेदारी तो होगी और सज्जेदारी से जो बंद बन पुर्ण को ये जो रिमोट कंट्रोल में लगता है यह घड़ीओं में लगता है दिवार घड़ी ए उस पैंसिल को यदि आप तोड़ोगे रेडियो का साहल अपटा हुता है तो उसमें एक छड निकलेंगी और वह रोड बनी होती है किसकी ग्रेफाइट की ग्रेफाइट की या आपकी जो कच्ची पैंसील होती है ना उसका सिख्था किसका बनाऊता है ग्रेफाइट का तो यह जो ग्रेफाइट है यह ग्रेफाइट विद्धूत का सुचालक क्यों है यह इसलिए है कि इसमें कार्बन की बाहरी कस्था में कितने इलेक्ट्रोन होते हैं अच्छा यह मुक्त वस्था में और वो जो चोथा इलेक्ट्रोन मुक्त वस्था में रहता है वो मुक्त इलेक्ट्रोन की भाती ही विवहार करता है और वो मुक्त इलेक्ट्रोन एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक आ जा सकता है और जब मुक्त इलेक्ट्रोन उस पूरे ठोस में ट्र कार्बन से मिलके बना है और ग्रेफाइट की खासियत यह थी है कि उसमें कार्वन की आउटर मोस्ट और में से केवल तीन इलेक्ट्रोन ही बॉन्ड बनाने की प्रॉसेस में पार्टीसिपेट करते हैं इसा कार्वन के प्रतेख प्रमाणू के साथ होता है ग्रेफाइट के अंदर, ठीक है, जल्दी से स्क्रीन सोट लो, फिर अगली वात्ते करेंगे हम, लेलिया स्क्रीन सोट, ठीक है, पांच पाल लक्षनड जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे विलेता, विलेता को आप गुलन शीलता भी कह सकते हो गुलन शीलता को या सॉलिबिलिटी को हो एक ही बात है तो विलेता की यदि हम बात करते हैं तो यह जो सह सहिज़क ठोस होते हैं यह एद्रुविय विलायकों में गुज़ते हैं इसमें एद्रुविय विलाइकों में भूल जाते हैं क्योंकि खुद एद्रुविय हैं ज्यादे तर सह स्योजक ठोस कैसे होते हैं एद्रुविय होते हैं जैसे एद्रुविय विलाइकों में जैसे आप क्या सकते हूँ एद्रुविय विलाइकों में जैसे जैसे कार्बन डाई सलफाइड कार्बन टेटरा क्लोराइड ठीक है या बेंजीन C6, F6 ये सब क्या है ये सब है एध्रुविय विलायक तो एध्रुविय विलायकों में जैसे CS2, CCL4 C6, F6 आधी में घुलन सील होते है कौन होते हैं, बुलन सील सहर सियोजक योगी तो सहर सियोजक योगी खुद एध्रुविय हैं तो एध्रुविय विलायकों में तो ये गुलेंगे ही ये बात तो पकी है पर कभी कभी exam में क्योफ्टन इस तरह का आ जाता है देखो मैं आपको एक बार बताता हूँ कभी कभी एक्जाम में question ऐसा आजाता है कि आप यह बताओ कि चीनी जो है चीनी चीनी वाने शक्कर या सूगर या सुक्रोज ये चीनी पानी में क्यों गुलती है जबकि चीनी तो है एक सहसेयोजकी योगी चीनी क्या है सहसेयोजकी योगी है C6 चीनी का फार्मूला क्या होता है C12 H20 O11 तो कार्बन हाइडोजन और ऑक्सिजन तिन्नों एधातू है और तिन्नों एधातू है तो इनके भी सहसेयोजक बंद ही बन रहा होगा और सहसेयोजक बंद बन रहा होगा तो इसका मतलब चीनी एक सहर संयोजक योगी है और सहर संयोजक योगी है तो पानी में क्यों गुल रहा जब आप कहरेगी सहर संयोजक योगी एध्रुविय विलायकों में गुलते हैं पानी तो ध्रूविय विलायक है, पानी में तो ध्रूव होते हैं, धंद्रूव और रिंड्रूव, ऑक्सिजन वाला सिरा रिंड्रूव और दोनों हैड्रोजन वाला सिरा धंद्रूव, तो चीन्नी जब सहसेयोजक है, तो पानी में क्यों गुलती है, पानी तो ध्रूविय ह है इसी तरीके से ग्लुकोज ग्लुकोज भी क्या है सहसेयोजक योगीख है ती 6, H12, O6, कार्बन, हड्रोजन, ऑक्सिजन, तीन नो, एधातू, एधातू वापस में जुड़री होंगी सहसेयोजक बंद के द्वारा इसी तरीके से एसीटोन, एसीटोन, सीएस्स्री, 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 ये एसीटोन भी क्या होता है ये भी सहसेयोजक योगीख है, ये भी पानी में घुल जाता है अब सवाल ये है कि सहसेयोजक योगिक चिन्नी, ग्लुकोज, ऐसीटोन ये पानी में क्यों गुल जाते हैं तो इसका जवाब पता क्या है इसका जवाब है चिन्नी, ग्लुकोज, ऐसीटोन इसके अलावा भी बहुत सारी चिज्जे हो सकती है जो सह सही हो जाकी होगी है आदी जल में जल में ठीक है जल के ब्रेकेट में मैं एक बात लिख दू जिससे आपको और फाइदा हो जाए आदी जल जल क्या है एक धुरूविया विलायक जल क्या है एक धुरूविया विलायक यह लिख दिया कभी जल का मतलबी ना समझवाद जल क्यों लिख रहे हैं हम यहाँ तो चिन्नी ग्लुकोज, एसी टोन, आदी, जल, अर्था, ध्रूवियव विलायक में इसलिए गुल जाते हैं इसलिए गुल जाते हैं क्योंकि ये जल के साथ जल के साथ ध्यान से समझना हाइडरोजन बॉन्ड ये बहुत काम की चीज़ है जल के साथ हाइडरोजन बॉन्ड या हाइडरोजन बंध आप हिंदी में कह सकते हूँ हाइडरोजन बॉन्ड बना लेते हैं अब आपके दिमाग में एक और क्यों खड़ा हो गया हो गा। तिसरे नंबर पर पढ़ेंगे उपसे से योजक बंद भो फिर हम उन तीन नॉन कैमिकल बॉंड को भी पढ़ेंगे जिन में से एक हाइड्रोजन बॉंड है एक धात्विक बंद है एक वांडरवाल बंद है यह सारे हमारे सैलिकर समें यह मैं आपको पढ़ाई दूँगा ठीक है हाइड्रोजन बॉंड मेरे उपपर उधार है मैं पढ़ाऊंगा पक्की बात है ठीक है अभी तो सिरब इतना समझोगी हाइड्रोजन बॉंड चिन्नी भी पानी के साथ हाइड्रोजन बॉंड बना लेती है ग्लुकोज भी ऐसी टोन भी यह पान नबर 6 पर हमें पढ़ Tayta Ch:「 च्छते नंबर पर लक्षण पढ़ना भू पढ़ना है आबंधों की प्रकरती अबंधों की प्रकरती अबंधों की प्रकरती कि मालो आपके पास कोई सहसांइजक यॉगीत है और उससंदों की यॉगासा का उछबरे हैं है और उस्ड़ोजक य सेरो होगी के बहुत सारे अनू हैं तो उन सभी अनूओं में जो सह सयोजदक बंद बन रहे होंगे उन सह सयोजदक बंद्धों की एउन निश्चित दि योगिकों के बंध दिशात्मक होते हैं दिशात्मक का मतलब एक निश्चित दिशा होती है उनकी कि इस बंध को इस दिशा में ही बनना है इस बंध को इस दिशा में ही बनना है इस बंध को इस दिशा में ही बनना है यदि किसी यॉगिक में किवल एक बंद है तो उसकी दिशा भी ठिक्स होगी और यदि किसी यॉगिक में दो बंद है तो दुन्यों की दिशा ठिक्स होगी उनके बीच का बॉंड एंगल ठिक्स होगा और यदि आप एक अणू की बात करते हो तो एक अणू में यदि दो बॉंड है तो दुन दो बॉंड के बीच का एंगल जो है बॉंड एंगल जिसे आप कहते हो बंद कोण कोई एक जैसा ही रहेगा हर एक अणू में और यदि कोई अणू ऐसा है कि जिसमें तीन इबॉंड है या चार बॉंड है तो जितने भी बॉंड हैं उनके 20 का बॉंड एंगल और उनकी डिरेक्शन फिक्स रहेगी चाहे आप 1000 अणू चेक्स कर लेना उस योगी के तो कहने की बात यह है कि सहसंयोजक योगीकों के बंध दिशात्मक होते हैं यानि इनकी डिरेक्शन फिक्स होती है इनकी जिसा बिल्कुल फिक्स होती है यह नहीं बदलते हैं यह ऐसा नहीं होने का कि आपने एक अणू लिया और उसमें बॉंड एंगल 60 डिग्री है और दूसरा अणू लिया उसमें बॉंड एंगल 55 डिग्री है यदि आप एक ही योगीक के बहुत सारे अणूओं को चेक करोगे तो उन सारे अणूओं में बॉंड बिल्कुल एक तरीके से ही बने होंगे और उनके बॉंड एंगल भी बिल्कुल एक जैसे होंगे तो यहां हमने लिखा है सहसंयोजा की योगीकों के बंद दिशात्मक होते है आते हैं इनकी इनकी माने किनकी सहसंयोजा की योगीकों की आते हैं इनकी एक निश्चित जामीतिया आकर्टी होती है तो इनकी एक निश्चित जामीतिया आकर्टी होती है किनकी सहसयोजक योगिक होगी ठीक है उसके बाद हम नंबर साथ पर जो हमें लक्षन पढ़ना है वो पढ़ना है रासाइनिक अभीकरियाई कि यह जो सहसयोजक योगिक होते हैं यह किस प्रकार की रासाइनिक अभीकरियाई दिखाते हैं देखो मैं बताता हूँ कैसी रासाइनिक अभीकरियाई दिखाते हैं अच्छा पहले मुझे आप एक बात बताओ जो आयनिक योगिक थे वे आयनिक योगिक जो हमने पढ़ेते वे किस प्रकार की रासाइनिक अभीकरियाई दिखा रहे थे आप कहोगे कि सर आईनिक अभीकरिया है और आईनिक अभीकरियाओं का वीग होता है सूपर पास्ट एक सेकंड के छोटे से हिस्थे में ही complete हो जाती है पर जो सहसायोजिक योगिक है वे तो आईनों में टूटते ही नहीं है जादतर सहसंयोजक योगिक तो एधुरूबिय होते हैं आयनों में ना टूटने वाले तो जब आयनों में नहीं टूटेंगे तो आयनी कभी करी आए दिखाई नहीं सकते हैं ये दिखाते हैं आणवी कभी करी आए ठीक है? तो हम लिखेंगे सहर संयोजक योगीक आर्णविक अभीकरिया आर्णविक अभीकरिया आर्णविक अभीकरियाएं ऐसे लिखेंगे आर्णविक अभीकरियाएं दिखाते हैं जिनका वेग कम होता है बहुत फास्ड पर आर्णविक अभीकरियाओं का वेग होता है कम यह जीज़ ध्यान रखनी है अब हमारे देश के प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से स्क्रीन सॉट लेंगे ले लिए बेटे स्क्रीन सॉट ठीक है तो बेटे मुझे उम्मीद है कि आज का टॉपिक आपके समझ में आया होगा कि सहसंयोजक योगीक बनने की सर्ते क्या है यानि परिष्थितियां क्या है कब बनता है सहसंयोजक योगीक गुए लक्षन कौन कौन से है यह सात्तो लक्षन का मतलब सात के उस्चन सात वैरी शॉट के है आज कल के पेपर सैटर ऐसे बहुत सम है जो सीधा ही क्योस्टिन आपको देदेंगे कि सह संयोजक योगिकों के लक्षन बताओ ऐसा क्योस्टिन आने के चांस बहुत कम होते हैं क्योस्टिन जो है जितने पॉइंट हमने पड़े हैं साथ इन पॉइंट के अंदर से ही क्योस्टिन आता है किस तरह का क्योफ्षिन आ सकता है कि सहे संयोजक योगिक ऐ ध्रुविय विलायकों में घुलंसील होते हैं परंतु फिर भी चीनी ग्लुकोज ऐसी टोन जल में क्यों भुल जाते हैं जबकि जल एक ध्रुविय विलायक है तो इस तरह के टेक्निकल क्योफ्षिन पूछे जाने होगे उस चीज को उसके फैक्ट जानोगे उस कंसेप्ट को क्लियर करोगे तो आपके सामने किसी भी तरह का क्योफ्षिन आ जाएगा तो आप उसका इजीली आंसर दे सकते हो और यदि आप ऐसा नहीं करोगे तो फिर प्रॉब्लम में फसोगे ही पक्षी बात है ठेक है तो मेहजत और इमानदारी से अपनी पढ़ाई करते रहो प्ले लिस्ट के अनुसार आपको पढ़ना चाहिए यदि सब्जेक्ट पर पकड़ आपको मजबूत बनानी है तो आपको प्ले लिस्ट के अकॉर्डिंग ही पढ़ना चाहिए मैं बार बार कहता हूँ और हैंड रिट प्रिंट आउट निकालने में बहुत ज्यादे खर्च आपके पैसे हो जाएंगे इसलिए आप क्या करो हैंड रिटर नोट्स बनाओ सबसे अच्छी बात है वैसा आपकी मर्जी है जैसा आपको अच्छा लगता है वैसा करो पर महनत और इमानदारी से पढ़ाई जरूर कर झाल झाल